हर पति पत्नी को राम और सीता के रिश्ते से एक सीख लेनी जरूर चाहिए, वो है हर परिस्थिति में एक दूसरे का साथ देना। वनवास होने पर माता सीता ने राम जी का साथ दिया तो रावण द्वारा हरण होने के बाद भी श्री राम माता सीता को वापस लाने के लिए डटे रहे। विपरीत परिस्थितियों में भी उन्होंने एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ा। बुरी से बुरी परिस्थिति में भी दोनों ने एक दूसरे पर विश्वास बनाए रखा। भगवान विष्णु के सातवें अवतार प्रभु श्री राम और माता सीता का रिश्ता युगों युगों तक याद किया जाएगा। प्रभु श्री राम की एक ही पत्नी और रानी थी, वो माता सीता थी। वहीं माता सीता की पवित्रता, उनके आदर्श पत्नी होने के कई उदाहरण रामचरितमानस में देखने को मिलता है। माता सीता एक राजकुमारी थी, लेकिन अपने पति श्री राम के वनवास जाने पर वह उनके साथ चौदह साल तक जंगलों में रहने को तैयार हो गई। सारी पीड़ा उठाई, लेकिन पति का हर पग पर साथ दिया। भगवान राम ने भी पत्नी सीता के हरण के बाद उन्हें तलाशने के लिए लंका पर आक्रमण कर दिया। उनके पास सेना नहीं थी और ना ही कोई राजपाट था, लेकिन उन्होंने सीता माँ को रावण से बचाने के लिए वनवास के दौरान ही अपनी सेना बनाई। रावण से युद्ध के बाद माता सीता को अग्नि परीक्षा देकर अपनी पवित्रता साबित की। तो वहीं अयोध्या वापसी के बाद जब राम और सीता फिर से अलग हुए तो भी उनका एक दूसरे के प्रति प्रेम कम न हुआ। माता सीता कुटिया में रहने चली गई तो राम जी महल में ही सभी सुख सुविधाओं से अलग बिना दूसरा विवाह किए माता सीता के वियोग में रहने लगे। इसी कारण अक्सर लोग कहते हैं कि जोड़ी हो तो राम सीता जैसी। अगर आप भी राम सीता की तरह एक आदर्श पति पत्नी की तरह रहना चाहते हैं तो उनके रिश्ते से ये पांच गुणकारी बातें अवश्य सीखें। तो दोस्तों, अगर आप भी प्रभु श्री राम के भक्त हैं तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट में जय श्री राम लिखें, और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी प्रकार के नए नए वीडियो आपके पास पहुंचते रहें। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। हर पति पत्नी को राम और सीता के रिश्ते से एक सीख लेनी जरूर चाहिए, वो है हर परिस्थिति में एक दूसरे का साथ देना। वनवास होने पर माता सीता ने राम जी का साथ दिया तो रावण द्वारा हरण होने के बाद भी श्री राम माता सीता को वापस लाने के लिए डटे रहे। विपरीत परिस्थितियों में भी उन्होंने एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ा। बुरी से बुरी परिस्थिति में भी दोनों ने एक दूसरे पर विश्वास बनाए रखा। दूसरी बात है कि रिश्ते के बीच ना आए पैसा और पद। प्रेम पद और पैसों से परे है। माता सीता के स्वयंवर में बड़े बड़े महारथी राजा महाराजा शामिल हुए, लेकिन सीता माता का विवाह श्री राम से हुआ, जो कि अपने गुरु के साथ वहां पहुंचे थे। एक बालक जो राजा भी नहीं था और राजकुमार के भेष में भी नहीं था, फिर भी माता सीता ने उन्हें अपने पति के रूप में स्वीकार किया। वहीं जब राम को वनवास हुआ और उन्हें सारा राजपाट छोड़ना पड़ा था, तब भी माता सीता ने पति के पद और पैसों के बारे में तनिक भी न सोचा और सारी सुख सुविधाएं छोड़कर श्री राम के साथ वनवास चली आई। पवित्रता और पत्नीव्रता।
माता सीता ने जीवन भर पतिव्रता होने का धर्म निभाया। रावण द्वारा हरण के बाद भी माता सीता ने अपनी इज्जत पर आंच न आने दी और अंत तक रावण के सामने न झुकी। दूर रहने के बाद भी माता सीता ने अपने पत्नी धर्म पर आंच न आने दी। श्री राम ने भी पत्नी की अनुपस्थिति में अश्वमेघ यज्ञ के दौरान उनकी सोने की प्रतिमा बनवाकर उसके साथ बैठाया। एक राजा होते हुए भी उन्होंने पत्नी सीता के दूर जाने के बाद भी दूसरी स्त्री से विवाह नहीं किया। दोनों के बीच दूरियों के बाद भी माता सीता और श्री राम का एक दूसरे के लिए प्रेम और वैवाहिक धर्म जस का तस बना रहा। सुरक्षा और सम्मान। प्रभु श्री राम और माता सीता के रिश्ते में सुरक्षा और सम्मान दोनों की भावना थी। माता सीता के हरण के बाद श्री राम उन्हें बचाने और उनकी सुरक्षा के लिए लंकापति रावण से युद्ध करने तक के लिए तैयार हो गए। हर पति को अपनी पत्नी की सुरक्षा और सम्मान का ध्यान रखना चाहिए। वहीं माता सीता के चरित्र और पवित्रता पर सवाल उठे तो भले ही प्रभु राम को उन पर विश्वास था, लेकिन सीता जी ने पति के सम्मान और इज्जत के लिए अग्नि परीक्षा तक दी।